नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट अस्सलाम उलेकूम नई सुभा के इंडिपेंडन लिविंग प्रोग्राम के आडियो टॉटोरियल्स के साथ मैं हूँ सना नजीर आज हम बनाना सिखेंगे गार्लिक ब्रेड इसके लिए जो अज़्जा हमें तरकार हैं वो ये हैं लहसन दस से बारा जवे बारीक चौप्ट हुए वे हरी मिर्च दो से तीन अदद बारीक चौप्ट हुई भी पिसी काले मिर्च एक चुटकी नमक एक चुटकी मखन सौ ग्राम तरकीब सबसे पहले आप दो मिनिट के लिए मखन को ओवन में पिगला लें इसके बाद इसमें चौप्ट लहसन, चौप्ट हरी मिर्च, पिसी काले मिर्च और नमक शामिल करें और अच्छी तरह चमचे की मदद से मिक्स करें फिर आप चुले पर पैन रखें और उसके ऊपर ब्रश की मदद से ओईल ग्रीज करें जब पैन घरम हो जाए तो ब्रेट का एक पीस लें और ब्रश की ही मदद से गार्लिक बटर लगाएं और चारो तरफ अच्छी तरह पहलाएं और जिस तरफ गार्लिक बटर लगाया है उस तरफ से पैन के उपर डाल दें अब आप दूसरी जानिब पैन के अंदर मौझूद पीस के उपर ही गार्लिक बटर अपलाए करें जब तक आप गार्लिक बटर दूसरी साइट पर लगाएंगे तब तक पहली साइट पक चुकी होगी अब आप चिम्टे की मदद से साइट चेंज करते हैं और इसको भी इसी तरहां चन सेकिंड तक सेकें और फिर इसे प्लेट में निकाल लें आप इसी तरहां वन बाई वन एक एक पीस पर गार्लिक बटर लगाएं और इसी तरहां साइट पल्टें और दूसरी साइट पर लगाएं और फिर इन्हें प्लेट में निकाल लें याद रहे आंच हल्की रखें ताके आपके पीस और पीस पर लगा हुआ गार्लिक बटर जले नहीं और टेस्ट बढ़करार रहे जब सारे पीस तयार हो जाएं तो इसे अच्छी सी प्लेट में सजा लें और सर्व करें मज़ेदार गार्लिक ब्रेट तयार हैं आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रासुदी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए